देखिए क्या क्वेश्चन है, a matrix M R is defined as M R R R minus one R minus one R R belong to N, then the value of determinant M1 plus determinant M2 plus determinant M3, मतलब आपसे इनके डिटर्मिनेंट पूछे, M1, M2, M3, determinant का मतलब ये हुआ M4 up to M2015। अब मैं आपको एक टेक्निक बताता हूं, समझिएगा कि आप इसको एक दो करके जनरलाइज भी कर सकते हैं, पर कई बार जब क्वेश्चन ऐसा आता है तो आप इसको थोड़ा ऑप्शन को भी चेंज करने का आदत डालिए। मान लीजिए कि यदि यहां एम एन लिखा होता, एम स्मॉल एन, तो क्या होता? तो आप 2015 पे जो ऑप्शन है उसके हिसाब से मैं एन के बनाऊंगा, तो मैं ऑप्शन ए बनाऊं तो 2015 पर अगर 2014 है तो इस पर होगा एन माइनस वन का स्क्वायर, इस पर होगा एन माइनस टू का स्क्वायर, क्योंकि 2015 मेरे लिए आइडियल नंबर है, एन मान लिया मैंने। यहां पर होगा एन और डी होगा एन का स्क्वायर, राइट। अब मैं क्या करूं कि मेरे लिए एक बड़ा आसान काम है कि अगर मैं एन की कोई वैल्यू ले लूं, जैसे सपोज एन की वैल्यू आपने मान ली 2, पहले दो मैट्रिक्स के, तो 2 लेने पर ये 1 आंसर देगा, ये 0 देगा, ये 2 देगा, वो 4 देगा। हम 2 से कर सकते हैं। तो एम वन क्या है बताइए फटाफट, 1 0 0 1 यानी 1। एम टू क्या अगर मैं आपसे पूछूं तो 2 रखोगे, 2 1, फिर 2 minus one one and this is 2, 4 minus 1 3। अगर मैं M one plus M two करूं तो मुझे मिलता है 4, और एन की वैल्यू 2 लेने पे 4 ये देता है, यानी इसका आंसर ये करेक्ट होगा। आपको थोड़े से अप्रोचेस को मैथ्स की सॉल्विंग की डिफरेंस करना चाहिए। इतना अच्छा लॉजिकल पढ़ो कि आप टफ से टफ क्वेश्चंस को भी इजीली हैंडल कर पाओ। नोट कर लीजिए।